हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे यानी एनसीईआरटी का जो पेपर हुआ है आज 30 तारीख को, उसके कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं जो हमारे कुछ हमारे छात्रों ने भेजे हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि मोहित कुमार, हरीश कुमार, अंकित कुमार और आपका नीरज कुमार, काफ़ी दोस्तों ने क्वेश्चन शेयर किए हैं। तो दोस्तों इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आगे से आप क्वेश्चन शेयर करना चाहें तो हम ईमेल पर क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और तो फ्रेंड्स ये है कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जो हमें छात्रों ने भेजे हैं। पहला क्वेश्चन की बात करें तो आई ई रूल 55 किससे संबंधित है? तो दोस्तों ऑप्शन में आपको जो सूटेबल लगा था वो करा था, लेकिन इसमें जो आई ई रूल जो हमारा संबंधित है, जो आपकी मानक घोषित आपकी जो फ्रीक्वेंसी है उसमें जो वेरिएशन है वो 3% के आसपास होना चाहिए, इससे आपका संबंधित होता है। तो राइट आंसर आपको चूज करके करना था। और आपको दोस्तों ये दूसरा वाला जो क्वेश्चन था, वी I R cable की जो उपयोगिता वोल्टता है वो क्या होती है, तो इस प्रकार का ही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और दोस्तों आगे चलते हैं, तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। तो पहाड़ी इलाकों में कौन सी अर्थिंग की जाती है? तो दोस्तों पहाड़ी इलाकों में आपकी जो अर्थिंग की जाती है वो आपकी रॉड अर्थिंग वहाँ पर की जाती है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे चलते हैं फ्रेंड्स, चौथे क्वेश्चन की बात करते हैं। यानी 210 ओम प्लस माइनस 5 ओम के प्रतिरोध को आपको कलर कोड ज्ञात करना था। तो आप सभी जानते हैं B B Roy good boy very good wife से आप इसका कलर कोडिंग वहाँ पर निकाल सकते हैं। तो चलिए फिर दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जो आपका पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं। तो फाइव एस जो आपका रूल है वो किससे संबंधित है? यानी दोस्तों ऐसा क्वेश्चन डीएमआरसी में ही पूछा गया था। डीएमआरसी में जो आपकी 3-4 शिफ्ट हुई तो उन्हें तीनों चारों तरीका से क्वेश्चन पूछ लिया था। यानी फाइव, फाइव एस कॉन्सेप्ट में एस का क्या, क्या मान है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया था। दोस्तों ये सुरक्षा संबंधित है फाइव एस कॉन्सेप्ट, जिसमें आपका यानी आपका एस आपका पहले आपका सॉर्टिंग करना होता है, फिर उसके बाद सीक्वेंस में लगाना होता है, फिर आपका स्टैंडर्डाइजेशन करना होता है, फिर आपका साइनिंग करना होता है, फिर आपका इस प्रकार से दोस्तों फाइव एस कॉन्सेप्ट जो है आपका वो सुरक्षा संबंधित से नियम से संबंधित है। अब ओम का जो इनवर्स, यहाँ पर छठे क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया था ओम इनवर्स किसका मात्रक है। तो दोस्तों यानी वन अपॉन आर जो है आपका किसका मात्रक है। दोस्तों आप सभी को पता है कि चालकता का जो उल्टा होता है, यानी आपका प्रतिरोध का उल्टा चालकता, इसका मात्रक आपको कर देना था। छठे क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, प्रतिदीप्ति में कोसाइन किसके समानुपाती होता है। तो दोस्तों आप सभी ने देखा होगा आई अनुमानुपाती आपका कॉस फाई या कॉस थीटा इस प्रकार होता है, तो आपका इस प्रकार से आपको क्वेश्चन में कर देना था। अर्थिंग के चालक का रंग कैसा होता है? तो सभी लोग जानते हैं हरे रंग का जो तार होता है वो अर्थिंग चालक के रूप में किया जाता है। और आगे चलते हैं दोस्तों, नौवें क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी मोटर में दो कुंडलों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, यानी कॉल स्पान करके ऐसा क्वेश्चन वहां पर आया था। आगे चलते हैं दोस्तों, दसवें क्वेश्चन की बात करते हैं। थ्री फेज प्रेरण मोटर, ये आपका पूछा गया था सेल्फ स्टार्ट होती है या नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों थ्री फेज जो मोटर होती है वो आपकी सेल्फ स्टार्ट होती है। आगे चलते हैं, एच आर सी फ्यूज की क्या विशेषता है। दोस्तों आपको जो ऑप्शन आपको सूटेबल लग रहा था आपको उसको चूज करके वहां पर कर देना था। आगे चलते हैं, शादी विवाह यानी समारोह में कौन सी वायरिंग आपका प्रयोग में लाई जाती है। तो दोस्तों अस्थायी वायरिंग यानी क्लीट वायर आपकी जो होती है वो वहाँ पर प्रयोग में लाई जाती है शादी विवाह शादी विवाह समारोह में। आगे चलते हैं दोस्तों, तेरहवें क्वेश्चन की बात करते हैं। पाँच ओम और सात ओम के प्रतिरोध को आप समांतर लगाने पर इसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आपको वहाँ पर कोई आसान आंसर कर देना था। आगे चलते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से प्रतिरोध ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या है। अब आपको वहाँ पर नए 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 तरीका से फॉर्मूला दिया गया होगा, तो वहाँ पर आपको चूज करके कर देना था, यानी प्रतिरोध किस प्रकार से निकाला जाता है। और यानी पंद्रहवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो फ्यूज में फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इस प्रकार से आपको चूज कर देना था ऑप्शन। बहुत ही आसान क्वेश्चन आए थे और हालांकि आप सभी जानते हैं कि जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, जो आसान होते हैं वही याद रहते हैं, जो हार्ड क्वेश्चन रहते हैं वो बच्चों को ज़्यादातर याद नहीं रहते हैं। चालक में विद्युत धारा किसके द्वारा प्रभावित होती है? तो दोस्तों सभी लोग जानते हैं चालक में विद्युत धारा मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण आपकी प्रभावित होती है। अब दोस्तों सत्तरवें क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज आवृत्ति है और इसमें पोलों की संख्या वहाँ पर आपको ज्ञात कर देनी थी, तो आपको आसानी से वहाँ पर आप निकाल सकते थे। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था। आगे चलते हैं दोस्तों, यानी दोस्तों इस प्रकार से बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। Ncrtc exam जो हो रहा है आज, आज की आज जो हुआ था एग्जाम, उसमें ये क्वेश्चन लगभग पूछे जाए थे। दोस्तों मैं उन सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने ये क्वेश्चन हमें भेजे हैं। और आगे से यदि आप क्वेश्चन आप शेयर करना चाहते हैं तो हमें सीधा आप मेल कर सकते हैं। मेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सीधा उस पर मेल कर सकते हैं। तो thank you for watching this video, see you next time.